अच्छा ये बताइए, आपने बड़ा अच्छा प्रश्न किया है। आखिर दिग्विजय सिंह को अब मैं हिंदू विरोधी नहीं हूँ, ये क्लैरिफिकेशन देने की क्या ज़रूरत लग गई? जैसे रावण था, रावण को लगता था कि अब भगवान राम के हाथों मृत्यु पाकर के ही मुझे मोक्ष मिलेगा। मुझे लगता है कि दिग्विजय सिंह भी अब उसी रास्ते पर हैं कि संघ की शरण में आकर अब इस विचार में और हिंदुत्व में ही जीवन है, इसलिए अब इस प्रकार का क्लैरिफिकेशन देने का काम कर रहे हैं। उन्होंने इतने पाप किए हैं इस देश के अंदर, आतंकवाद का समर्थन करके, नक्सलवाद का समर्थन करके, हिंदुत्व पर प्रहार करके, इस हिंदुत्व को जो आज स्वामी विवेकानंद के जयंती के अवसर पर, जिस स्वामी विवेकानंद ने उस आक्रमण काल के अंदर हिंदुत्व की ध्वज पताका, भारतीय संस्कृति की प्रतिस्थापना पूरे दुनिया के अंदर की थी, आज युवा दिवस के अवसर पर आज दिग्विजय सिंह इस बात को अब कहने के लिए मजबूर हुए हैं। तो मेरा ऐसा मानना है कि जिस हिंदुत्व पर प्रहार भगवा आतंकवाद कहकर के आपने भारतीय संस्कृति को, भगवा शब्द को, जो हमारे राजपूताना की पहचान मानी जाती है, आपने उसका भी अपमान किया था दिग्विजय सिंह जी। आज आपको अब लगने लगा है कि इस देश के अंदर, इस समाज के अंदर हम इसी धारा में मैं अपने आप के अब उन पापों को धो सकता हूँ। तो दिग्विजय सिंह जी एक बयान दे करके और प्रेस को ये कह करके कि मैं हिंदुत्व विरोधी नहीं हूँ, इससे आपके पाप नहीं धुलेगी। जनता ने आपका हिसाब किताब किया है और अच्छा हिसाब किताब जरूर करेगी। तो माहिर है ना, ऐसे लोगों का क्या करेंगे आप जो 24 घंटे झूठ बोलते हो, जो मोहनचंद शर्मा की शहादत पर आतंकवादियों के घर जाकर के उनका सम्मान करते हो और मोहनचंद शर्मा के बारे में कहते हो कि वो एनकाउंटर फेक एनकाउंटर था, जिसको माननीय सर्वोच्च न्यायालय उस आतंकवादी को फांसी की सजा देता है, ये बहुत दिग्विजय सिंह है। सर्जिकल स्ट्राइक होती है, हमारे सैनिकों के शहादत का बदला लेती है हमारी सेना, वो सेना पर प्रश्न खड़ा दिग्विजय सिंह करते हैं कि इस सर्जिकल स्ट्राइक का प्रूफ क्या है। इससे कोई निकृष्ट बात किसी नेतृत्व के द्वारा हो सकती है? ये बहुत दिग्विजय सिंह है। ये बहुत दिग्विजय सिंह जो ये कहते हैं कि मैं जनता के बीच जाता हूं, जनता मुझे वोट नहीं देती बल्कि उल्टा काट देती है, ये इतने वो अप्रासंगिक हो गए हैं। तो इस प्रकार के अनर्गल बातें करना, आरोप लगाना, ये उनका काम है। अब इनको ना कोई गंभीरता से लेता है, अप्रासंगिक तो हो ही गए हैं। और मेरे को तो ऐसा लगता है कि थोड़ा सा अवस्था के कारण से भी शायद, जो मुझे लगता है कि बुजुर्ग व्यक्तियों का हम तो सम्मान करते हैं, मैं तो उनका भी सम्मान करता हूं। अगर वो बुजुर्ग हो रहे हैं तो मेरा सम, मैं उनका बड़ा आदर के साथ, सम्मान के साथ भावनाओं के साथ सम्मान करता हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि उम्र के साथ भी शायद मुझे लगता है कि ऐसी परिस्थितियाँ बन रही हैं। दीमक इसलिए कह रहे हैं कि कांग्रेस के लिए दिग्विजय सिंह खुद दीमक बन गए। वो जब तक थोड़ी बहुत और कुछ बची है, जब पूरा घुन्नी लगा देंगे तब तक वो मानेंगे नहीं। कांग्रेस को उन्होंने खत्म यहाँ कर दिया, देश के अंदर कांग्रेस खत्म हो गई, कांग्रेस अस्तित्व खो रही है, तो वो जो दीमक खुद बने कांग्रेस के लिए, तो वो आरएसएस की बात करने लग जाते हैं। अरे आरएसएस तो इस देश को पल्लवित पोषित करने वाला, राष्ट्रवाद से प्रेरित, इस देश का नहीं दुनिया का सबसे बड़ा सांस्कृतिक संगठन है, ये समाज जानता है। दिग्विजय सिंह जैसे लोगों के कहने से आरएसएस क्या है, ये समाज इस बात के स्वीकारोक्ति नहीं देता है।
मैं हूँ सीमा वर्मा और आप देख रहे हैं time eight Madhya Pradesh. Time eight Madhya Pradesh आपका अपना चैनल है, तो अब तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ ही चैनल को लाइक, शेयर और फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। हमें हमेशा इंतजार रहता है आपके कमेंट्स का।